प्रश्न सत्रह, किसी भिन्न का अंश उसके हर से तीन कम है, यदि हर में पाँच एवं अंश में दो जोड़ दिया जाए तो भिन्न एक बटा दो हो जाता है, भिन्न ज्ञात करें। तो लिखेंगे माना कि माना कि भिन्न भिन्न का हर भिन्न का हर बराबर x, अतः अंश बराबर क्या हो जाएगा? तो कह रहा है किसी भिन्न का अंश उसके हर से तीन कम है तो x minus तीन हो जाएगा, क्योंकि हर से तीन कम है अंश, तो भिन्न का हर को x मानेंगे, क्योंकि कह रहा है कि भिन्न का अंश जो है उसके हर से तीन कम है, तो हर को अगर x मानेंगे तो अंश क्या हो जाएगा, x minus तीन, क्योंकि तीन कम है। यदि हर में पाँच एवं अंश में दो जोड़ दिया जाए तो देखिए अब लिखेंगे अतः प्रश्न से प्रश्न से यदि हर में पाँच, तो देखिए हर कौन है, x है, और अंश है x minus तीन, तो अंश को पहले लिखते हैं, हर को नीचे लिखते हैं, यानी अंश को ऊपर और हर को नीचे। ठीक है, भिन्न में क्या होता है, अंश ऊपर होता है और हर नीचे, तो हमेशा भिन्न का बात हो तो ऊपर क्या होता है अंश और नीचे होता है हर, तो अंश क्या है यहाँ पे x minus तीन, तो इसको ऊपर लिखेंगे और हर है x, तो इसको नीचे लिखेंगे। तो कह रहा है यदि हर में पाँच यदि हर में पाँच एवं अंश में दो जोड़ दिया जाए तो हर में कितना कह रहा है पाँच, तो यहाँ पे पाँच जोड़ेंगे, हर कौन है x है, तो इसमें पाँच जोड़ेंगे, एवं अंश में दो जोड़ दिया जाए तो इसमें दो जोड़ेंगे, तो भिन्न एक बटा दो हो जाता है। भिन्न क्या हो जाता है एक बटा दो। ठीक है, यदि हर में पाँच एवं अंश में दो जोड़ दिया जाए तो भिन्न क्या हो जाता है एक बटा दो, तो बराबर एक बटा दो लिख लेंगे। ठीक है, अब इसको हल करेंगे तो आ जाएगा x minus, अब देखिए माइनस तीन प्लस दो, तीन में से दो गया एक, यानी माइनस एक लिखेंगे यहाँ पे, बटा x plus पाँच बराबर एक बटा दो, तो x minus एक बटा x plus पाँच बराबर एक बटा दो, इस तरह लिख लेंगे। अब तिरछा गुना करेंगे तो, तो हो जाएगा दो गुना एक्स माइनस एक बराबर एक गुना एक्स प्लस पाँच। देखिए दो से एक्स माइनस एक को गुना करेंगे और एक से एक्स प्लस पाँच को गुना करेंगे, तिरछा गुना करेंगे। अब दो से एक्स माइनस एक को और एक से एक्स प्लस पाँच को गुना करेंगे तो हो जाएगा दो गुना एक्स दो एक्स माइनस दो गुना एक दो बराबर एक गुना एक्स एक्स प्लस पाँच, इस तरह लिख लेंगे। दो गुना एक्स दो एक्स माइनस दो गुना एक दो बराबर एक्स गुना एक एक्स प्लस पाँच गुना एक पाँच, तो हो जाएगा दो एक्स माइनस एक्स बराबर पाँच प्लस दो, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, अतः एक्स बराबर, तो यहाँ पे देखिए दो एक्स माइनस एक्स लिखेंगे, एक्स को इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा और माइनस दो को इधर ले जाएंगे तो प्लस में हो जाएगा, तो दो एक्स माइनस एक्स हो गया एक्स, पाँच प्लस दो सात, यानी एक्स बराबर आ गया सात। एक्स बराबर कितना आ गया सात। तो लिखेंगे यहाँ पे अतः अतः हर बराबर, तो हर को एक्स माने थे तो एक्स बराबर आ गया सात, यानी हर हो गया सात, और अंश, अंश कितना था एक्स माइनस तीन, यानी सात माइनस तीन, एक्स के जगह पे सात रखेंगे तो बराबर आ गया चार। ठीक है, तो हर एक्स हो गया, तो एक्स बराबर सात आया, यानी हर हो गया सात और अंश हो गया एक्स माइनस तीन, तो एक्स के जगह पे सात रखने पे सात माइनस तीन बराबर चार आ गया। तो क्या पूछ रहा है, भिन्न ज्ञात करें, तो लिखेंगे अतः भिन्न बराबर, तो भिन्न क्या हो जाएगा, तो अंश को ऊपर लिख, लिखा जाता है यानी चार, हर को नीचे लिखा जाता है तो चार बटा सात। तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है चार बटा सात। अंश को ऊपर लिखते हैं और हर को नीचे लिखते हैं तो चार बटा सात। अंश क्या है चार है तो चार को ऊपर लिखेंगे और हर है सात, तो भिन्न हो गया चार बटा सात। तो इस तरह इस प्रश्न को हल करेंगे।